तो आपको मैंने ऑलरेडी ही वेब एप्लीकेशन के बारे में सारे चीज़ें बता रखी हैं। वहाँ पे टोटल वेब एप्लीकेशन टोटल तीन चीज़ों से मिलकर बनता है। एक हो गया फ्रंट एंड, एक हो गया एप्लीकेशन सर्वर और तीसरा क्या होता है, डेटाबेस सर्वर। गाइस एक बात मैं अभी आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो तीनों मैंने बताया ना, तीन component, front end, application server और डेटाबेस सर्वर, ये तीनों को हम लोग कहते हैं टीयर्स। मीन्स जो पहला टीयर है वहाँ होगा फ्रंट एंड, जो सेकेंड टीयर है वहाँ होगा एप्लीकेशन सर्वर और जो थर्ड टीयर है उसे हम लोग कहते हैं डेटाबेस सर्वर। तो जब भी आप लोग थ्री टीयर एप्लीकेशन का नाम सुनो, आप लोग समझ जाना कि वहाँ पे इसी तीन टीयर का बात किया जा रहा है। पहले टीयर पे फ्रंट एंड, सेकेंड टीयर पे एप्लीकेशन सर्वर और थर्ड टीयर पे होता है आपका डेटाबेस सर्वर। फिलहाल मैं, और हाँ, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप तीनों टीयर को ही रखो, आप चाहो तो सिंगल टीयर पे भी वेब एप्लीकेशन रन कर सकते हो, टू टीयर पे भी वेब एप्लीकेशन रन कर सकते हो और थ्री टीयर पे भी वेब एप्लीकेशन रन कर सकते हो। आप चाहो तो मल्टीपल टीयर्स को भी डाल सकते हो। तो हम ये सारे चीज़ों को यहाँ पे देखने वाले हैं। फिलहाल हम लोग अभी स्टार्ट में टीयर 1 से चलेंगे, जहाँ पे हम लोग बस अपने फ्रंट एंड सर्वर को देखेंगे। उसके बाद फिर हम लोग डेटाबेस पे जंप करेंगे और फाइनली एट the end हम लोग एप्लीकेशन सर्वर को देखने वाले हैं। तो चलिए, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखा है कि अगर आपको अपना एप्लीकेशन होस्ट करना होता है तो आप क्या करते हो, आपका जो कोड है ना, अपना कोड, उसे आप लोग सर्वर पे होस्ट करते हो। तो जो आप लोग सर्वर पे होस्ट करते हो, जो वर्चुअल मशीन होता है, जो सर्वर होता है, उसे AWS ने नाम दे रखा है EC2। तो आपको बस यहाँ जाना है AWS में, यहाँ से EC2 पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों I hope कि आप लोगों ने अकाउंट बना रखा होगा, अगर नहीं बना रखा है तो प्लीज़ बना लीजिए। और ये काफ़ी इजी है, काफ़ी आसान है, ये मत सोचना कि कुछ बहुत ही ज़्यादा रॉकेट साइंस है अकाउंट क्रिएट करने में। तो चलिए, आपको यहाँ से EC2 search करना है और ये इस कंसोल पे आ जाना है। ये जो कंप्लीट कंसोल आपको दिख रहा है ना, ये EC2 dashboard, यहाँ से आप अपने कंप्लीट सर्वर्स को मैनेज कर सकते हो। जो वर्चुअल मशीन होता है उसी वर्चुअल मशीन को AWS EC2 instance कहती है। अब चलिए, ये हमारा EC2 instance का ये डैशबोर्ड है। मेरा जितना भी वर्चुअल मशीन रन कर रहा होगा ना, वो सारे के सारे मशीन्स आपको इसी इंस्टेंसेस सेक्शन के अंदर दिखाई देंगे। ठीक है, अब चलिए मैं आपको सिंपल सा एक सबसे पहले एक सिंपल सा फ्रंट एंड एप्लीकेशन क्रिएट करके रन करके दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ से जाना है। बस दोस्तों आप लोग बस मुझे फॉलो करते रहो। आप लोग ये मत सोचो कि भाई मैंने पहले ये टॉपिक क्यों पढ़ा दिया, मैंने पहले वो टॉपिक क्यों पढ़ा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। आप मुझे बस स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहो, it will be easy for you to. So अब आपको लॉन्च इंस्टेंस पे यहाँ से क्लिक करना है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, वर्चुअल मशीन मीन्स एक सर्वर को लॉन्च कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास जो अपना एप्लीकेशन का कोड है उसे रन करना है। तो दोस्तों आप अपने पास, आप पे डिपेंड करता है आप किस पे कंफर्टेबल हो, लाइनक्स पे कंफर्टेबल हो या विंडोज पे कंफर्टेबल हो। यूजुअली जहाँ सर्वर का बात आता है वहाँ मैक्सिमम लोग, मैक्सिमम क्लाइंट्स लाइनक्स ही यूज करती है। ठीक है, तो मैं भी लाइनक्स मैं भी एक्चुअली लिनक्स ही प्रेफर करता हूँ और मैं आप लोगों को भी यही बोलूँगा कि आप लोग ज़्यादा फोकस लिनक्स पे दो, विंडो पे भी दो, ऐसा इश्यू नहीं है, बट लिनक्स पे दो, अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, सबसे पहले अमेजन लिनक्स 2 का इमेज जो है आप लोग देख सकते हो, ये फ्री टीयर एलिजिबल है। मीन्स अगर आप लोगों को फ्री टीयर नहीं पता हो तो मैं आपको बता देता हूँ, शायद इसके पहले वाले लेक्चर में मैंने आप लोगों को क्लियर नहीं करा था ये चीज़। जब आप अकाउंट क्रिएट करते हो ना दोस्तों, तो आपको एक साल के लिए AWS free tier account आपके लिए बना के देती है, जहाँ पे वो बहुत सारे सर्विसेज को ना फ्री करके रखती है आपको। ये मत सोचना कि 100% सर्विस फ्री है, कुछ कुछ चीज़ें फ्री है, और जो भी फ्री है, आप जहाँ तक सर्वर का बात है, सर्वर पे ये सब मेंशन किया हुआ रहता है। अगर फ्री टीयर एलिजिबल मेंशन है तभी आप लॉन्च करो, अदरवाइज don't launch it. आप देख सकते हो मैक OS launch नहीं है, रेड हैट पे फ्री टीयर है, उबंटू, विंडोज, ये सारे पे फ्री टीयर है, बट ये वाले विंडोज पे फ्री टीयर नहीं है, तो आपको ये लॉन्च नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए मैं अमेजन लिनक्स 2 AMI को मैं इसे लॉन्च करता हूँ। अब जब ये इंस्टेंस टाइप हम लोग सेलेक्ट करते हैं, इंस्टेंस टाइप पे दोस्तों आप लोग देख लो T2.micro पे स्पेशली मेंशन्ड है फ्री टीयर। ये अगर आप ये वाले सर्वर, ये वाले टाइप को सेलेक्ट करते हो ना, तभी आपका फ्री में इंस्टेंस लॉन्च हो पाएगा, अदरवाइज लॉन्च नहीं होगा। और इसका भी कुछ लिमिटेशंस है। I think for EC2 instance means for virtual machine आप इसको एक मंथ में 750 आवर्स ही रन कर सकते हो। तो मैं आपसे बोलूंगा कि पहले आप कोई भी सर्विस अगर आप AWS पे यूज कर रहे हो तो पहले उसका फ्री टीयर लिमिटेशंस आप इंटरनेट पे चेक कर लो। जैसे कि EC2 instance का देखते हैं। EC2 instance मतलब दोस्तों होता है वर्चुअल मशीन सर्वर, याद रखना ये चीज। तो EC2 free tier, अब ऐसे ऐसे करो इधर फ्री टीयर लिमिट्स, चलो आपको मिल जाएगा। What are the limitations of AWS free tier, is EC2 free tier free forever? Okay, तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, हम लोग डायरेक्ट यहाँ से देख लेते हैं। देखो यहाँ पे दिया हुआ है you can run 750 hours of Linux T2.micro और T1.micro instance with 750 hours. देख सकते हो आप, for 12 months means in a month आपको 750 आवर्स ही आप रन कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। आपको जब भी आप अगर कोई भी ऐसा सर्विस जो आप लॉन्च करो और अगर आपको उसका फ्री टीयर लिमिटेशंस नहीं पता है तो लॉन्च करने से पहले उसके फ्री टीयर लिमिटेशंस को जरूर देखें, अदरवाइज कब पैसा उठ जाएगा और कब कितना चला जाएगा बिल आप खुद इमेजिन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये हो गया। चलो मैं आप T2.micro लेना है आपको। अब सबसे पहले मैंने क्या करा है, सबसे पहले मैंने एक EC2 instance को लॉन्च करा है। मुझे एक सर्वर चाहिए तो मैं यहाँ से लॉन्च कर रहा हूँ। सर्वर के बहुत सारे इमेजेस हैं, आपको विंडोज सर्वर चाहिए, डेटाबेस सर्वर चाहिए, लिनक्स सर्वर, जो भी सर्वर हो सारे के सारे सर्वर के इमेज को AWS ने दे रखा है। दोस्तों इमेज क्या होता है, सिंपल सी चीज़ है। अगर आप एक तरह से जस्ट इमेजिन कर लो OS, एक ऑपरेटिंग सिस्टम, बट फिर आप सोच रहे होंगे लिनक्स 2 का बहुत सारा, लिनक्स 2 का दो दो इमेज है, विंडो का बहुत सारा है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे क्या है, माइक्रोसॉफ्ट विंडो सर्वर 2019 बेस, ये क्या है 2019 बेस विथ कंटेनर्स, ये कंटेनर्स के साथ इमेज आता है। ये क्या हो गया 2019 विथ SQL server standard, ये SQL जो सर्वर है, जो डेटाबेस सर्वर है, ये जो विंडो का इमेज है ये SQL के साथ आता है। मीन्स जस्ट इमेजिन करो कि ये जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सर्वर का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद SQL server भी प्री इंस्टॉल्ड होगा जब आप इसे लॉन्च करोगे। यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आपको कंटेनराइजेशन भी मिलेगा जब आप इसे लॉन्च करोगे। यहाँ पे बस आपको ऑपरेटिंग सिस्टम ही मिलेगा, बाकी कंप्लीट ब्लैंक होगा। उसके बाद कुछ भी इंस्टॉल करना हो तो आप खुद से इंस्टॉल करोगे। ये सारी चीज़ें हैं। आपको यहाँ पे जैसे देखो SQL server का इंटरप्राइज वर्जन भी मिलेगा। अगर आप इस इमेज से क्रिएट लॉन्च करते हो तो विंडोज सर्वर के साथ साथ SQL server का इंटरप्राइज वर्जन भी मिलेगा। तो इस तरीके से सारे के सारे इमेजेस यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। आपको जो भी अच्छा लगे आप खुद से वो ले सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या लूंगा, मैं एक सिंपल सा Amazon Linux 2 AMI ले लेता हूँ। अब यहाँ से ये इंस्टेंस टाइप होता है सिलेक्ट करने का। दोस्तों मैं बताता हूँ इंस्टेंस टाइप क्या होता है। हालांकि इन सारे चीज़ों को मैं आगे डिटेल में बताऊंगा आप लोगों को, बट अभी क्या है मुझे इनिशिएट करना है, मुझे एक सर्वर की ज़रूरत है, इसलिए मैं आपको थोड़े से शॉर्टकट में ये चीज़ बता रहा हूँ। यहाँ पे इसका जो CPU है वो 1 दिया हुआ है और जो मेमोरी है जो गीगाबाइट में होता है वो भी 1 दिया हुआ है, ठीक है। आपको ऐसा कभी कभी ऐसा भी होगा जब कुछ ऐसे एप्लीकेशंस आप अपने सर्वर पर रन कर रहे होंगे जिसको कि हाई मेमोरी चाहिए, जो कि एक 1 GB memory पे काम नहीं होने वाला, उसके लिए मे भी आपको 16 गीगाबाइट मेमोरी चाहिए होगा, उसके लिए मे भी आपको जो CPU है वो ज़्यादा चाहिए होगा, मोर अमाउंट ऑफ CPU चाहिए होगा। तो it depends on your application, आपका कौन सा एप्लीकेशन कितना लोड लेता है उस हिसाब से आपको इमेज टाइप यहाँ से सेलेक्ट करना हो। दोस्तों आप लोग देख सकते हो कितना इमेज टाइप है यहाँ पे, इसीलिए क्लाउड लोग प्रेफर करते हैं because everything is flexible. आपको जो चाहिए जैसे चाहिए वैसे मिलता है। आप लोग देख सकते हो इतने सारे इमेज है, ठीक है। ये सारे इंस्टेंस फैमिली होते हैं, तो इन चीज़ों को भी हम लोग आगे चल के डिटेल में देखने वाले हैं। फिलहाल इतना आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं चलो फ्री टीयर लॉन्च कर रहा हूँ। फ्री टीयर में 1 gig memory होता है और आपको एक CPU मिलता है। आपको नेटवर्क परफॉर्मेंस आप लोग देख सकते हो लो टू मॉडरेट, कोई बहुत हाई नहीं है। आगे जाओगे तो आपको हाई भी मिलता है अप टू 5 गीगाबाइट, उसके बाद आपको अप टू 10 गीगाबाइट मिलेगा, यहाँ 20 गीगाबाइट मिल रहा है।
That is also depends on your application कि आपका एप्लीकेशन को आखिर क्या चाहिए, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे जो इंस्टेंस टाइप हमने सेलेक्ट कर लिया, अब हमें कॉन्फ़िगर करना है अपना इंस्टेंस, मीन्स अपने सर्वर को कॉन्फ़िगर करना है। दोस्तों फिलहाल इन सारे चीज़ों पे आप ध्यान मत देना, ये सारे चीज़ें नेटवर्किंग कंपोनेंट्स हैं। मैं आगे चल के वीपीसी आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ नेटवर्किंग डिटेल, तो उसमें आप लोग ये समझेंगे। फिलहाल आपको बस इतना मैं दिखा देता हूँ कि जो और पब्लिक इस सर्वर को मैं पब्लिक आईपी इनेबल कर रहा हूँ, because मैं चाहता हूँ कि जो मेरा जो एप्लीकेशन है वो वर्ल्ड वाइड एक्सेसिबल हो, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, नीचे आना है, सीधा यहाँ से ऐड स्टोरेज पे क्लिक करना है। ये होता है स्टोरेज, आपके सर्वर पे आपका जो स्टोरेज अटैच्ड है कितना मेमोरी चाहिए आपको, तो मिनिमम चलिए 8 GB required है फॉर अमेजन लिनक्स 2, तो मैं ये मिनिमम ही ले लेता हूँ, ठीक है। ये जो भी जैसा है वैसा मैं बाय डिफॉल्ट ये लेकर छोड़ चुका हूँ। दोस्तों ये सब पे आपको ध्यान नहीं देना है, आईओप्स क्या है, थ्रूपुट क्या है, ये सब जैसे जैसे मुझे लगेगा कि हाँ भाई समय आ गया है, मैं आप लोगों को इस चीज़ों को बताऊंगा। आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं उसके लिए। Encryption, delete on termination, I will come to this points later. Okay, add tags, tags का मतलब क्या हो गया कि मैं अपने सर्वर को कैसे आइडेंटिफाई करूंगा, बस उसका कुछ ना कुछ नाम डाल दूंगा। तो मैं इसे डालता हूँ front end web app. दोस्तों बेस्ट प्रैक्टिस है, आप चाहो तो ऐड टैग्स जो टैग है ना इसे आप स्किप भी कर सकते हो, बट बेस्ट प्रैक्टिस है, AWS always recommends. और जब आप कंपनी में जाओगे तो वहाँ पे भी विदाउट टैगिंग काम नहीं होता है, इसलिए आप जब भी प्रैक्टिस करोगे खुद से, मैं आपको यही बोलूँगा कि आप टैग दो, आपको आदत है इसका, चलिए आदत बना रहेगा आप लोग को। अब आते हैं सिक्योरिटी ग्रुप, तो चलिए ये आप प्लीज़ आप इस चीज़ पे ध्यान ना दो। ये चलो मैं एक सिंपल सा चीज़ बताता हूँ, ये काइंड ऑफ फायरवॉल है, ठीक है। फायरवॉल का I think आप लोग को पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो बता दूं कि ये सिक्योरिटी से रिलेटेड है, कौन सा ट्रैफिक आपके सर्वर पे जाएगा, कौन सा ट्रैफिक सर्वर पे आएगा, कौन सा ट्रैफिक सर्वर पे नहीं आएगा, क्या पोर्ट नंबर चाहिए, कौन कौन से पोर्ट नंबर से लोग एक्सेस कर पाएंगे सर्वर को, ये कुछ नेटवर्किंग डिटेल्स हैं। अगर आप लोगों को भी नहीं भी पता है कोई बात नहीं, I will come to that later. अब यहाँ से हम लोग रिव्यू करते हैं, ये लॉन्च कर लेते हैं। अब दोस्तों जब आप अपने सर्वर को लॉन्च कर पाओगे ना, आपको पहले मतलब यहाँ आप देख सकते हो, आप यहाँ से रिव्यू भी कर सकते हो कि आपने क्या क्या सेलेक्ट करा है, क्या क्या सेलेक्ट नहीं करा है। जब आप लॉन्च करते हो ना तो आपके स्क्रीन पे एक ये आ जाएगा, select an existing key pair और एक क्रिएट न्यू की पेयर। दोस्तों मैं चलिए इसे शॉर्टकट में इसे आपको ये बता दूं कि ये एक तरह का ऑथेंटिकेशन फाइल है। आप कोई भी सर्वर पर लॉगिन करते हो तो आपको आईडी पासवर्ड तो देना होता है, ठीक है। ये आईडी पासवर्ड नहीं है, बट एक तरह का आपको एक की है, ठीक है। इस की का यूज करके इस की का यूज करके आप उस सर्वर पे लॉगिन कर पाओगे। Let suppose server पे ताला जो लॉक है, उस ताले को खोलने के लिए कोई तो चाबी होगी, ये वही चाबी है। और इस चाबी को आप बस एक बार ही डाउनलोड कर सकते हो। मैं अगर करता हूँ क्रिएट न्यू की पेयर और मैं इसे डालता हूँ फ्रंट एंड, मैं एक बार यहाँ मैं डाउनलोड पे क्लिक करा, बस एक बार ये डाउनलोड हो पाएगा। इसके बाद अगर मैं गलती से भी इस की को मैंने मिस कर दिया, मैं दोबारा डाउनलोड नहीं कर पाऊंगा। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप क्रिएट इस की पेयर को क्रिएट भी कर रहे हो, just keep it as like keep this key pair very very safe. Okay, now just click on the launch instance. अब इंस्टेंस को लॉन्च होने में ऑलमोस्ट 3 से 4 मिनट लग जाता है आपको। यहाँ पर व्यू इंस्टेंस पे आओगे तो आप देख सकते हो जो हमारा EC2 instance है, मीन्स जो हमारा वर्चुअल मशीन है, जो सर्वर है, वो लॉन्च हो रहा है। ये क्या है, पेंडिंग पे है, ठीक है। तो चलिए जब तक ये लॉन्च होता है, मैंने आपको ऑलरेडी बोला है 2 से 3 मिनट लग जाएगा, तब तक मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ। मैंने क्या बोला था आपको, इस सर्वर पे मैं अपने एप्लीकेशन को होस्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ से आपको न्यू आना है, यहाँ से डायरेक्ट आपको टाइप करना है। अगर आपके पास अपना कुछ फ्रंट एंड ऐप है, HTML CSS file आप कर सकते हो। अगर नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डायरेक्टली लिखना है HTML website free templates. ये सारे फ्री टेम्पलेट्स है, आप लोग यहाँ से उठा सकते हैं। इन लोगों ने फ्री टेम्पलेट्स दे रखा है। आप यहाँ से कोई भी, चलो HTML का मैं बोलता हूँ आपको कि चलो ये उठा लेते हैं हम लोग, welcome to education pro, इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। दोस्तों अगर आप चाहते हो ये सारे ये जो भी टेम्पलेट है HTML के, इसे यूज़ करना, तो मैं आपको बता दूं आपको पहले लाइसेंस वगैरह चेक करना होगा, आप क्या मॉडिफाई कर सकते हो क्या मॉडिफाई नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। ओके, तो ये क्या हो गया, डाउनलोड हो चुका है और आप देख सकते हो हमारा जो सर्वर है वो भी फिलहाल रनिंग स्टेट में आ चुका है। तो चलो दोस्तों, मैंने क्या करा है, मैंने अभी उस HTML file को डाउनलोड कर दिया है। तो अब इस सर्वर पे आपको जब अपने फ्रंट एंड एप्लीकेशन को लॉन्च करना है, उसके लिए जो मैंने कोड मुझे डालना है उस सर्वर के ऊपर, उसके दो रास्ते हैं, मैं चलो आपको बताता हूँ। पहला रास्ता आपको क्या होता है, SSH के थ्रू। I hope कि आप लोगों को पता होगा कि जो लिनक्स इंस्टेंस होता है, जो लिनक्स सर्वर होता है, उसे हम लोग पोर्ट नंबर 22 पे SSH के थ्रू भी एक्सेस करते हैं, ठीक है। बट यहाँ हम लोग पोर्ट नंबर SSH के थ्रू एक्सेस नहीं करेंगे, because अभी क्या है, पहले क्या था कि पहले के जब AWS new आया हुआ था उस टाइम पे क्या था कि हमारे पास एक ऑप्शन था कि हम लोग SSH के थ्रू इस सर्वर से कनेक्ट करते थे बाय यूजिंग पुट्टी।
अब क्या है कि AWS ने बहुत सारे रास्ते दे रखे हैं, इसलिए आपको पुट्टी के थ्रू जाने का कोई ज़रूरत नहीं। और कुछ कुछ बेस्ट प्रैक्टिस है एज पर AWS, जो बेस्ट प्रैक्टिस है हम लोग उसके उस हिसाब से पुट्टी का यूज नहीं करेंगे। उस हिसाब से एक और रास्ता है, वो मैं आप लोग को अभी नहीं बताऊंगा। तो वो जब मैं EC2 की डिटेल में बताऊंगा उस समय मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि कैसे रियल टाइम में सर्वर को एक्सेस करते हैं। फिलहाल मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये रनिंग है हमारा। यहाँ से आपको लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना है, सर्वर पे जाना है, यहाँ से कनेक्ट पे क्लिक करना है। इतने सारे रास्ते हैं दोस्तों, ये चार तरीकों से आप अपने सर्वर को एक्सेस कर सकते हो। तो मैंने जो SSH वाला बात बोला था वो आपको ये वो रास्ता है, SSH client. आप चाहो तो ये भी यूज कर सकते हो। चलिए मैं आपको ये भी यूज करके दिखाई देता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अपने टर्मिनल पे जाऊँगा। दोस्तों मैं मैक यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मेरे पास बाय डिफ़ॉल्ट टर्मिनल दिया हुआ है। अगर आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो लाइक उबंटू वगैरह तो आपके पास वहाँ भी टर्मिनल होगा। बट अगर आप विंडो यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए आपको पुटी इंस्टॉल करना होता है। पुटी एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप लिनक्स मशीन पे SSH ले सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको, हाँ चलो मैं आपको ये जो पहले SSH client वाला जो तरीका है मैं इससे पहले आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो आपको क्या करना है, इसने देखो सारे के सारे स्टेप्स दे रखे हैं। इसने क्या बोला कि पहले जो आपका PEM file था, आपको याद होगा मैंने बताया था जो की था, उस की पे जो परमिशन है वो मॉडिफाई करना है। उसके बाद अपने इंस्टेंस को इस तरीके से ये वाले कमांड का यूज करके लॉन्च करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जाइए, आप लोग देख सकते हो यहाँ मेरा frontend.pm है। तो ये जिस लोकेशन पे है उस लोकेशन पे जाकर के आपको ये वाला जो कमांड है इसे रन कर देना है। अब नेक्स्ट क्या करना है, आपको ये वाले कमांड को रन करना है। तो मैं आपको बताता हूँ ये इश्यू क्यों आ रहा है। आप लोग देख सकते हो कि ये कनेक्ट नहीं कर पा रहा है, क्यों? ये इश्यू आप लोग के साथ भी आएगा। अब इसे कैसे रिजॉल्व करना है मैं आप लोग को बता देता हूँ। आप लोग भी कंप्लीट डेप्थ में नहीं जाओ, वो मैं आप लोग को आगे चल के बताऊंगा। बट फिलहाल आपको क्या करना है, EC2 यहाँ से VPC type करना है, VPC के अंदर जाना है। उसके अंदर आपको देख सकते हो यहाँ सिक्योरिटी ग्रुप्स होगा, आपको यहाँ सिक्योरिटी ग्रुप्स पे जाना है। ये जो सिक्योरिटी ग्रुप दिख रहा है यहाँ इसके इनबाउंड रूल पे क्लिक करना है आपको, और इनबाउंड रूल पे यहाँ पे एडिट इनबाउंड रूल्स करना है। अब यहाँ पे आपको एक रूल ऐड करना है, ये आपको सेम यहाँ से ऑल ट्रैफिक पे क्लिक कर देना है और इसे 0.0.0.0/0 होता है, आपको इस पे क्लिक करना है। दोस्तों 0.0.0.0/0 का मतलब होता है internet access, means accessible from internet from anywhere in the world. इसको आपको सेव करना है। अब ये जो है हमारा ये कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आके इंटर मारो, आप लोग देख सकते हो ये हमारा कनेक्ट हो चुका है।
अब आप लोग देख सकते हो अमेजन लिनक्स 2, ये हमारा लिनक्स सर्वर है जो हमने एक्चुअली में यहाँ पे जो लॉन्च करा है। किधर गया ये जो हमारा इंस्टेंस लॉन्च कर रहा है, ये जो सर्वर है, अभी हम लोग एक्चुअली that server पे हम लोग लॉग्ड इन है। आप कैसे पता कर सकते हो, आपको अपने सर्वर पे जाना है, यहाँ पे जाओ और आप लोग देख सकते हो आपके सर्वर का प्राइवेट आईपी एड्रेस क्या है, 172.31.13.60। आप लोग यहाँ भी देखो 172.31.13.60, ठीक है। और ये आपको यहाँ प्राइवेट आईपी ही शो करेगा। ओके दोस्तों, अब नेक्स्ट तरीका क्या है इसे कनेक्ट करने का, फिर से आपको कनेक्ट पे क्लिक करना है और EC2 instance connect पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से जैसे आप कनेक्ट करोगे तो आप अपने ब्राउजर पे ही डायरेक्टली इस इंस्टेंस को, इस EC2 instance को एक्सेस कर पाओगे। आप देख सकते हो हमारे ब्राउजर पे ये डायरेक्ट एक्सेस हो रहा है, ये और ये दोनों सेम है, ठीक है। तो चलिए मैं अपने ब्राउजर पे ही इसे यूज करने वाला हूँ, इसे मैं टर्मिनल पे अब इसे यूज नहीं करूँगा, ठीक है। तो जब भी आप कोई भी सर्वर पहले न्यू न्यू लॉन्च करो ना, तो आप लोग ये देख सकते हो run sudo yum update to apply all update, ये कमांड आप रन कर देना। ये बहुत ही ये जरूरी है because ये क्या करेगा, सारे जो भी सॉफ्टवेयर्स वगैरह पहले से इंस्टॉल्ड है, जो भी सिक्योरिटी पैकेजेस है, जो भी पैकेजेस आपके लिनक्स मशीन पे हैं, उन सारे पैकेजेस को ये अप टू डेट कर देता है। तो आपको बस ऐसे करना है, -y press करना है बस। चलिए हमारा सारा का सारा जो भी पैकेज था वो इंस्टॉल हो चुका है, वो अपडेट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ओके, आप लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे दो और ऑप्शन है, session manager, EC2 serial console. So guys don't worry about it, जब हम लोग डिटेल में EC2 को पढ़ेंगे उस समय हम लोग ये चीज़ें को देखने वाले हैं। तो फिलहाल मेरा क्या टारगेट है, इस सर्वर पे फ्रंट एंड एप्लीकेशन को रन करना और उसे एक्सेस करना कहीं से भी वर्ल्ड वाइड। तो आपको क्या करना है, ये जो मैंने डाउनलोड करा था ना, आप लोग डाउनलोड के अलावा एक और काम कर सकते हो, बस इसके लिंक को कॉपी करो आप यहाँ से कर्ल कमांड करो, सॉरी wget command करो आप, और आपको सूडो यूज करना है, wget sorry ना, इसका आपको लिंक यूज करना है। मैंने डाउनलोड लिंक, मैंने लिंक कॉपी करा तो I think okay, नहीं ये डाउनलोड ही आ रहा है। मैं काम करता हूँ, इस लिंक को न्यू टैब में ओपन करता हूँ और इस टैब को कॉपी करता हूँ। हाँ, तो ये क्या हो गया, sudo wget, okay, ये लिंक हमारा आ चुका है। अब इसे हम लोग इंटर करते हैं। ये हमारा जो भी जो वेबसाइट था वो इस सर्वर पे डायरेक्ट डाउनलोड हो गया। जैसा मैंने पहले पहले इसे डाउनलोड पे क्लिक करके मैक में इंस्टॉल किया था अपने, ठीक उसी तरह आप लिनक्स सर्वर पे भी मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ। बस आपको क्या करना है, sudo wget और जो लिंक है डाउनलोड का वो लिंक आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पहले मैं इसे क्लियर कर देता हूँ, ls करता हूँ। आप लोग देख सकते हो हमारा जो वेबसाइट है जिसका जो जिप फाइल है वो यहाँ पे। हमें पहले इसे क्या करना होता है, अनजिप करना होता है। तो आपको बस यहाँ पे अनजिप करना है, अनजिप ये, चलिए ये हमारा अनजिप हो चुका है। अब इस फोल्डर के अंदर आपको जाना है EduLab। यहाँ पे आपको कंप्लीट, ये आपका वेबसाइट है, ये आपका कंप्लीट कोड है। अगर आपको बिलीव नहीं हो तो मैं आपको index.html file जो है वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ कैट करके, cat index.html file, index.html देख सकते हो कंप्लीट कोड है हमारा, ठीक है ना दोस्तों। तो आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे एक वेब एप्लीकेशन को अपने सर्वर पे कैसे डाउनलोड करना है। अब हमारा सारा का सारा कोड इधर है। अब आप लोग को मैंने इनिशियली ही ये बात बता रखा है कि ये जो क्या कहते हैं इसे, ये जो सर्वर है ना, ये अभी फिलहाल मेरा ब्लैंक सर्वर है। जब मैंने इसे लॉन्च किया था तो आपने ये चीज़ कहीं नहीं देखा होगा कि ये वेब सर्वर लिखा हुआ है। ये वर्ड मैंने, ये जो फ्रंट एंड वेब ऐप, ये मैंने खुद से लिखा है। तो AWS आपको नॉर्मल सर्वर ही देती है, उसके बाद आपको मैनुअली उस सर्वर को वेब सर्वर में कन्वर्ट करना होता है, या फिर एप्लीकेशन सर्वर में कन्वर्ट करना होता है, या फिर डेटाबेस सर्वर में कन्वर्ट करना होता है। तो मैं फिलहाल इस सर्वर को वेब सर्वर पे कन्वर्ट करने वाला हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको क्या करूँगा, सबसे पहले आपको एक सॉफ्टवेयर कर लो, एक पैकेज है जो इंस्टॉल करना होता है, जो कि आपके इस लिनक्स सर्वर को वेब सर्वर में कन्वर्ट कर देगा। उसका नाम है HTTPD Apache. आपने अपाचे का बहुत नाम सुना होगा। तो मैं इसे सीधा आपको ऐसे करना है, sudo yum install httpd और -y देना है। -y क्यों देते हैं मैं आपको बताता हूँ। चलिए अभी बिना -y के काम करते हैं। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ना, is this okay, then I will press Y then enter. अगर मैं -y दिया रहता तो ये ऑप्शन नहीं मांगता, ये बाय डिफॉल्ट y ले लेता, इसलिए मैं -y देता हूँ, ठीक है। अब हमारा HTTPD install हो चुका है। अब मुझे क्या करना है कि जो HTTPD package install हो गया ना, अब ये पैकेज दो स्टेट में रह सकता है, या तो स्टॉप स्टेट में या फिर स्टार्ट स्टेट में। अगर ये स्टॉप स्टेट में है तो आपका जो सर्वर है ये नॉर्मल सर्वर की तरह काम करेगा। अगर उसे मैंने स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट करते ही आपका जो सर्वर है ना वो वेब सर्वर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए वो भी देख लेते हैं। उसका कमांड होता है आपको system CTL status, sorry system नहीं लिखा मैंने यहाँ पे, सिस्टम होगा, सिस्टम CTL status और HTTPD। आप लोग देख सकते हो अभी फिलहाल इस HTTPD का स्टेटस क्या है, यह है इनएक्टिव, डेड है। मुझे क्या करना है, इसे स्टार्ट करना है।
तो इस स्टेटस को मैं यहाँ से हटा के पहले मैं करूँगा स्टार्ट। अब हो गया स्टार्ट। फिर से मैं स्टेटस को देखता हूँ, आप लोग देख सकते हो ये एक्टिव, ये रनिंग है, मीन्स हमारा ये सर्वर अब वेब सर्वर में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम लोग उसे चेक कैसे करेंगे कि वेब सर्वर में कन्वर्ट हुआ है या नहीं। आप लोगों को अपने सर्वर पे आना है और ये पब्लिक आईपी एड्रेस दिख रहा है ना, इसे कॉपी करना है, प्राइवेट नहीं करना है, पब्लिक करना है। Because public IP address का मतलब है ये वर्ल्ड वाइड दुनिया के किसी भी कोने से, किसी भी ब्राउजर से अगर आप उस ब्राउजर पे ये वाले आईपी एड्रेस को डालते हो तो आपका ये वेबसाइट एक्सेस हो जाएगा। आप देखो ये ब्राउजर, मैंने इस ब्राउजर पे डाला तो ये क्या हो गया, ये पेज एक्सेस किया। ये क्या पेज है, ये एक्चुअली इस सर्वर पे रन कर रहा है, ये वो पेज है, ये वेब सर्वर कन्वर्ट हो चुका है। तो जैसे ही मैंने उस वेब सर्वर के पब्लिक आईपी को अपने ब्राउजर पे डाला, वो ये पेज एक्सेस कर पा रहा है। मीन्स हमारा सर्वर जो है वेब सर्वर में कन्वर्ट हो चुका है। अब आप देखो आगे यहाँ क्या लिखो, If you are the website administrator, you may now add content to the directory /var/www/html। यहाँ पे इस लोकेशन पे अगर आप अपने वेब सर्वर के कंटेंट को रख देते हो ना, तो ऑटोमेटिकली लोग दुनिया में आपके पब्लिक आईपी एड्रेस को यूज करके आपके उस पर्टिकुलर HTML का जो कंटेंट है, जो वेब एप्लीकेशन है, उसको एक्सेस कर पाएगा। दोस्तों हमारा एप्लीकेशन क्या है यहाँ पे, ये हमारा एप्लीकेशन है, है ना। तो मुझे क्या करना है, ये सारे के सारे फाइल्स को कहाँ रखना है, इस वाले लोकेशन पर रखना है, तभी तो दुनिया में लोग मेरे एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाएगी। तो चलिए पहले इस लोकेशन पे चलते हैं। उसका कमांड क्या है, यहाँ से मूव कमांड करना है आपको। मूव डॉट करने से I think सारे के सारे शायद डॉट ही होता है, डॉट होता है या स्टार होता है, not sure, अभी पता चल जाएगा। तो यहाँ से मूव करना है, डॉट करके इसे कहाँ डालना है आपको, वेर www/html इसके अंदर। ओवरराइट मोड 0755 एंटर, ठीक है। अब करते हैं ls। I think अभी तक गया नहीं, चलो वहाँ देख लेते हैं पहले हम लोग। ओके, अभी तक आया नहीं है एक्चुअली। तो चलिए पहले होम लोकेशन पे हम लोग चल लेते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, cd space audio lab पे आना है आपको। यहाँ से आपको move star /var/www/html, can not move, permission denied, okay star होता है। तो आपको, आप जैसे ही आपको परमिशन डिनाइड आ जाए तो आपको क्या करना है, आपको सूडो का यूज करना है। तो यहाँ पे आपको सूडो डालना होगा। सूडो मीन्स रूट यूजर, आप एज एन रूट यूजर काम कर रहे हो। रूट यूजर का मतलब होता है आप एज एन एडमिन काम कर रहे हो, आपके पास एडमिन लेवल का प्रिविलेज है। तो यहाँ से सूडो स्पेस देखो मैंने ऊपर कौन सा कमांड रन कर रहा है, ये कमांड। अब मुझे इस कमांड के पहले बस सुडो यूज करना है, तो मैं फिर से सुडो टाइप करके कंप्लीट कमांड नहीं लिखूंगा, मैं यहाँ पर सुडो और ये दो डाल दूंगा, enter. Automatically sudo move star ये कमांड रन हो गया है। ठीक है, आप देख सकते हो मैं ls किया, यहाँ पे कोई भी फाइल प्रेजेंट नहीं है अभी। देख सकते हो ये फाइल कहाँ पे है, where www/html, यहाँ पे ls करो, सारे के सारे यहाँ सारे के सारे फाइल्स यहाँ पे प्रेजेंट है। तो बेस्ट प्रैक्टिस क्या है दोस्तों, जब आप अपने एप्लीकेशन को इस लोकेशन पे मूव कर देते हो ना, तो बेस्ट प्रैक्टिस है कि आपका जो सिस्टम CTL जो मैंने आपको दिखाया था ना, HTTP जो स्टेटस अभी रन कर रहा था, उसको आप रीस्टार्ट कर दो। ये बेस्ट प्रैक्टिस है। एक बार रीस्टार्ट हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, इसका स्टेटस यहाँ पे चेक करना है। ये अभी रनिंग है, मीन्स आपका वेब सर्वर रनिंग है। अब आइए हम लोग इसे एक्सेस करते हैं, यहाँ पे इसे रिफ्रेश करते हैं। आप लोग देख सकते हो दोस्तों जो HTML file था वो एक्सेसिबल है। अब ये हमारा फ्रंट एंड एप्लीकेशन अभी एक्सेसिबल हो चुका है। आप लोग इस फ्रंट एंड एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हो कितना आसान है फ्रंट एंड एप्लीकेशन क्रिएट करना। अगर आप इसका यूज़ करके पूरे वर्ल्ड में कहीं भी इस पब्लिक IP को डालो, ये वेब एप्लीकेशन आपका एक्सेस होगा ही होगा। चलो मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं न्यू प्राइवेट विंडो इनकॉग्निटो में जाके इसे डालता हूँ, इंटर करा, देखो ये हमारा एक्सेसिबल है, मीन्स हमारा जो वेब सर्वर है वो परफेक्टली काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इस लेक्चर के लिए इतना ही। आगे वाले लेक्चर में अब हम लोग नेटवर्किंग के बारे में पढ़ने वाले हैं।